C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ 111 है। मिलकर पढ़िए। पाठ तेईस। चंदा मामा। लो रात हो गई। देखो, आकाश में चारों तरफ़ कितना अंधेरा है। आहा, ये छत पर कैसा सुंदर प्रकाश। तो ये चंदा मामा हैं। आओ चंदा मामा। अरे, ये क्या? बादल जी, आप नहीं आइए। चंदा मामा रूठ जाएँगे। बादल जी, आप जाइए ना। मैं चंदा मामा को देख भी नहीं पा रहा। माफ़ करना मुझे, मैं तो दो मिनट चंदा से गपशप कर रहा था। लो, मैं अभी चला। अच्छा नमस्ते, फिर मिलेंगे। हाँ, अब ठीक है। देखो, चंदा मामा मुस्कुरा रहे हैं। आओ चंदा मामा, गोल गोल चेहरे वाले चंदा मामा, आओ ना। लेखक आकिको हयाशी, हिंदी अनुवाद मंजुला माथुर। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक बालक अपने घर की छत पर खड़ा चंदा मामा को देखकर प्रसन्न हो रहा है। वो उनसे बात कर रहा है, साथ ही एक बादल भी नज़र आ रहा है। बादल से भी उस बालक का वार्तालाप होता है। पृष्ठ 112 है।
चित्रकारी और लेखन। चंदा मामा कहानी को चित्रों की सहायता से फिर से बताइए। कुछ वाक्य भी लिखिए। यहाँ पर एक बक्सा दिया गया है, जिसमें आपको चित्रों के माध्यम से चंदा मामा की कहानी फिर से बतानी है। आपके अनुसार चंदा मामा की कहानी कैसी होगी? उसके विवरण के लिए कुछ वाक्य नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में भी लिखिए।
पृष्ठ 113 है।
शब्दों का खेल। अक्षरों को क्रम में रखते हुए शब्द बनाइए। त, रा, रिक्त स्थान रिक्त स्थान। ल, द, बा, रिक्त स्थान। स्ते, म, न, रिक्त स्थान।
स्क, मु, रा, रिक्त स्थान। शप, ग, प, रिक्त स्थान। अंग, रा, धे, रिक्त स्थान। इन अक्षरों को सही क्रम में रखकर रिक्त स्थान में सही शब्द को लिखिए। खोजे जाने। रोज रात में चाँद को देखिए और चाँद का आकार बनाइए। इस बक्से के अंदर चाँद का एक सुंदर सा आकार बनाकर दिखाइए।
शिक्षण संकेत।
बच्चों को ये गतिविधि एक महीने तक करने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। चाँद के घटते बढ़ते आकार के बारे में भी चर्चा कीजिए।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.